अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी paneer do pyaza बनाने की रेसिपी। paneer ज़्यादातर लोगों का फेवरेट होता है, वही अगर झटपट कुछ बनाना पड़ जाए तो हमारे दिमाग में paneer का नाम सबसे पहले आता है। तो आप paneer do pyaza बना सकते हैं। paneer do pyaza बहुत ही आसान रेसिपी है, इसका टेस्ट सबसे अलग और बहुत ही लाजवाब होता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसका मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पैन लिया है, इसमें धनिया है एक चम्मच, सौंफ है एक चम्मच, ज़ीरा है और ये 10 से 15 काली मिर्च है। आप चाहे तो यहाँ पे सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। इसे हमें हल्का सा भून लेना है, रोस्ट कर लेना है इसकी खुशबू आने तक। ज़्यादा हमें इसे डार्क नहीं करना है। तो ये रेडी है। चलिए अब इसे एक जार में डाल देते हैं और इसका दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। ये देखें इस तरह से। अब इसे साइड में रख देते हैं और उसी पैन में डालेंगे 2 चम्मच घी। 1 से 2 चम्मच घी डालना है। मेल्ट हो जाए उसके बाद ही हम इसमें डाल देंगे paneer. तो ये हमारा 250 ग्राम paneer है और इस तरह से मैंने इसे ट्रायंगल में काटा है। आप क्यूब्स में भी काट सकते हैं। तो इसे हमें फ्राई कर लेना है। चूल्हे के फ्लेम को मीडियम हाई रखेंगे और 2-3 मिनट के लिए इसे फ्राई कर लेंगे। हल्के हाथों से इसे पलटना है क्योंकि paneer बहुत ही सॉफ्ट होता है, तो ये इसके पीसेस जो है वो टूट जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा paneer जो है फ्राई हो चुका है। इसी में हम डाल देंगे इस तरह से क्यूब्स में कटा हुआ प्याज। 2 मीडियम साइज़ को प्याज को मैंने इस तरह से क्यूब्स में काट लिया था और इसके परतें अलग कर लीजिएगा। इसी के साथ हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इसका क्रंची रहे इतना ही हमें इसे फ्राई करना है। 2 Green Chilli मैंने डाल दिया है। ऊपर से थोड़ा सा ये नमक डाल दीजिएगा और इसे अच्छे से मिक्स करके निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा paneer जो है फ्राई हो चुका है। अब इसे हमें निकाल लेना है और यहाँ पे ले लेंगे एक कढ़ाई, इसमें डालेंगे 2 चम्मच घी। आप ऑयल में भी बना सकते हैं पर घी में इसका टेस्ट बहुत ही मज़े का आता है। थोड़ा सा मैंने इसमें ऑयल भी डाला है और अब इसमें डाल देंगे 2 तेज़पत्ता, 2 दालचीनी के टुकड़े हैं, 4 हरी इलायची, 2 से 3 लौंग है। तो इसे हमें घी में 2-3 मिनट के लिए सौटे कर लेना है और अब इसमें डाल देंगे इस तरह से बारीक चॉप किया हुआ प्याज। तो इसे हमें बस लाइट गोल्डन होने तक हमें इसे फ्राई करना है। चूल्हे के फ्लेम को हाई रखिएगा, ऐसे लगातार हमें फ्राई कर लेना है। इस सब्ज़ी में प्याज को 2 जगह रेसिपी में डाला जाता है। पहले भी मैंने paneer के साथ प्याज को सौटे करके रखा है और यहाँ पे ग्रेवी के लिए इस तरह से प्याज डाला जाता है, जिससे कि बहुत ही मज़े का paneer do pyaza बनकर तैयार होता है।
इसीलिए इसे पनीर दो प्याज़ा कहते हैं। तो देखिए हमारा प्याज जो है गोल्डन हो चुका है। अब इसमें एक एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इससे ज़्यादा डार्क हमें प्याज को नहीं करना है और इसे भी हमें प्याज के साथ भून लेना है। दो मिनट के लिए प्याज को भून लेंगे अदरक लहसुन के साथ और यहाँ पे डाल देंगे दो टमाटर को मैंने इस तरह से दरदरा सा पीस कर डाला है। आप चाहे तो चॉप करके भी डाल सकते हैं और इसे भी हमें पका लेना है। अब इसमें डाल देंगे सूखा मसाला, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च है, नमक टेस्ट के हिसाब से एक चम्मच जीरा और एक चम्मच छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। इन सब मसालों को डाल के प्याज के साथ हमें अच्छे से इसकी भुनाई कर लेनी है। एक दो मिनट पहले ऐसे ही भुनेंगे, उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल के भून लेंगे ताकि ये मसाला जो है नीचे से जले ना और मसाला अच्छे से पक जाए। हमेशा से मैं कहती हूँ कि मसाले को अच्छे से भूनिएगा। जो भी रेसिपी आप बनाएं, मसाले अगर आपके अच्छे से भुनेंगे तो उसका टेस्ट बहुत ही मज़े का आएगा। तो ये देखिए मसाला भुन चुका है। अब इस वक्त हम डाल देंगे इसमें एक cup dahi. चूल्हे के फ्लेम को लो कर दीजिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए दही को हमने मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसे हमें पकाना है दो से तीन मिनट। दही अपना पानी छोड़ेगा, उस पानी को हमें खुश्क कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मसाला दही जो है वो पानी छोड़ चुका है। अब इसे हमें ढक के दो तीन मिनट के लिए पकाएंगे ताकि मसाला अच्छे से कुक हो जाए, इसका कच्चापन अच्छे से निकल जाए। तो अब इसे हम ढक देते हैं दो मिनट के लिए। ये देखिए माशाल्लाह हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। आप देख सकते हैं ऑयल ऊपर आ चुका है। आप देख सकते हैं कितने दानेदार मसाले बनके तैयार हुए हैं। अब इसमें डाल देंगे पिसा हुआ जो पाउडर बना के रखा था दरदरा सा और एक चम्मच गरम मसाला। इसे भी मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए इसे हम अच्छे से पका लेंगे। ये एक बहुत ही सिंपल रेसिपी है, आप इसे सिर्फ आधे घंटे में बनाकर तैयार कर सकते हैं। झटपट से ये बन जाता है, बहुत ही क्विक सी रेसिपी है। तो आप सब इस तरह से एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो ये देखें मसाला जो है भुन चुका है। इस वक्त हम इसमें डाल देंगे जो हमने paneer को फ्राई करके रखा था, इसी वक्त ऐड कर देना है। आप देख सकते हैं मसाला कितने अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे फ्राई किया हुआ paneer और हल्के हाथों से चलाएंगे ताकि paneer जो है वो टूटे ना, क्योंकि paneer बहुत ही सॉफ्ट होता है।
तो देखिए हमने इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा इसमें मैंने पानी डाला है आधा कप के हिसाब से। तो इसकी ग्रेवी जो है ज़्यादा पतली नहीं होती है, थिक ही होती है इसी तरीके का। तो अब इसे हम ढक देंगे दम पे दो तीन मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से मसाले के साथ paneer जो है वो पक जाए। तो ये देखें माशाल्लाह हमारा पनीर दो प्याज़ा जो है वो रेडी हो चुका है। इस वक्त इसमें डाल देंगे एक चम्मच Kasuri Methi, इससे बहुत ही मज़े का फ्लेवर और टेस्ट आता है। मिक्स कर लेंगे और अब इसे हम मिक्स करके दो मिनट के लिए ढक देंगे लो फ्लेम पे। उसके बाद चूल्हे के फ्लेम को बंद कर देना है और हमारा पनीर दो प्याज़ा बनकर रेडी हो जाएगा। अब इसे हम ढक देते हैं। चलिए ये देखें माशाल्लाह पनीर दो प्याज़ा रेडी हो चुका है। चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये लीजिए माशाल्लाह हमारा सुपर टेस्टी पनीर दो प्याज़ा बनकर तैयार हो गया। बहुत ही टेस्टी बनती है, दावतों के लिए बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है। आप इसे रोटी पराठे के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। paneer की बहुत ही लाजवाब रेसिपी है और बनाने में तो काफ़ी आसान है। झटपट से आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर इसी तरीके की सिंपल आसान रेसिपी के साथ। Thank you.